इस पा रहे है कि इतनी बहत्री तरीके से पेंटिंग कैसे बनाई गई ती उस टेम पर किस चीज से पेंटिंग बनाई गई थी क्या उस टेम पर पेंट का कोई अविश्कार हुआ था मुझे तो नहीं लगता कि इतने पुराने टाइम में कोई पेंट का विश्कार हुआ होग कि आपको यह पेंट जैसे गहरू रंग हुआ करता था उस टैम पर गहरू रंग यूज हुआ करता था और जानवर के खोन में मिक्स करके उसको मिला करके जब पैंट तैयार किया जाता था जब पैंटिंग्स बनाई जाती थी दोस्तों मैं उस साइड पहुच चुका वह उस भी इत्व पैंटेंग्स ती अभी जैसे में आपको डिखा रहा था दिखाई भी दे रहेंगे आपको यह काफी ज़्यादा पैंटिंग्स बनी हुई आपकर किसी में सवास्तिक बनी हुई हैं पर यह चक्र कर देश बना हूँआ लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर हमारी और ट्रेक्शन में नहीं लेगी तो बहुत जल्दी डैमेज होने वाली है हमें इन साइटों को डैमेज होने से बचाना है जो इस सिला दीख रही है आपको गुपा के अंदर बहुत बड़ी सिला है कितनी खतरनाक गुपाओं में हमारे जो पूरवस्ते वो रहा करते थे हम जा रहे हैं दूसरी साइट पर जो इससे भी बड़ी बड़ी पैंटिंग्स है काफी बड़ी बड़ी पैंटिंग्स बनाई गई है मैं आपको उस पैंटिंग्स को और दिखाने वाला हूँ बहुत ही बहतरी न तरहीके से बनाई गई वो पैंटिंग्स हम यह उता है अब कुछ पेंटेंस मिलती है कि नहीं दोस्तो इसमें चंगा दढ़ा है उड़ रखिए अब आगे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए हम बताँ नहीं वाप से जाना जो है लो दोस्तो देख यह आप देख रहें सवास्तिक यह सवास्तिक है यह तिर्सूल बना हुआ है लेकिन नीचे से टूटा हुआ है इतना अंदेरा बना हुआ है यहां पर पैंटिंग्स तक नहीं पहुच पा रहे हैं क्योंकि चमगादड बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इसमें कभी इस्तरफ कभी इस्तरफ अंदेरा भी है लाइट जोड़ देखते हैं इसमें टॉर्च यह उड़ रहे हैं देख दोस्तों यह चमगादड है कभी इस्तरफ कभी इस्तरफ आगे नहीं जा सकते इसमें क्योंकि चमगादड बहुत जाता है थोड़ी बहुत चमगादड होती हम सामना कर लेते लेकिन इसमें बहुत ही ज़्याद है नहीं पहुच सकते इसमें